यह एक चुंबकीय कंपास अर्थात दिशा दर्शक है, जो पथ प्रदर्शन के काम आता है। यह सुई एक मृदु चुंबक है और जब इसे किसी अन्य चुंबक के करीब ले जाया जाता है, तब इसमें विचलन निर्माण होता है। यदि रोधक लगा हुआ तांबे का तार कंपास के पास लेकर जाएँ तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा, उसमें विचलन नहीं होगा क्योंकि तांबे की तार चुंबक नहीं है। चलिए अब हम इस तार में से डबल ए बैटरी का उपयोग करते हुए विद्युत प्रवाह छोड़ते हैं। अब हम इस तार को कंपास के पास रखेंगे और उसके दोनों छोरों को बैटरी के एक एक अग्र के साथ जोड़ देंगे। ये परिपथ पूर्ण हो जाएगा, तब कंपास की सुई में विचलन निर्माण हो जाएगा। जब हम तारों को अलग करेंगे तब सुई अपनी मूल स्थिति में लौट आएगी। ये बहुत महत्वपूर्ण नतीजा है। विद्युत प्रवाह को धारण करने वाला सुचालक चुंबकीय क्षेत्र का निर्माण करता है। क्या होगा यदि हमारे पास चुंबकीय कंपास न हो? आप स्वयं कभी कागज और चुंबकीय सुई की मदद से एक कंपास बना सकते हैं। आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि लंबे समय तक बैटरी को जोड़े हुए ना रखें, क्योंकि इन्हें जोड़े रखने से ये डिस्चार्ज अर्थात खाली हो जाएँगी, अर्थात इनका आवेश खत्म हो जाएगा और कभी-कभी ये गर्म भी हो जाती है, इसलिए सावधान रहें। अब हम ये बात जानते हैं कि सुचालक से होकर जब विद्युत प्रवाह गुजरता है तब वो चुंबकीय क्षेत्र का निर्माण करता है। इसके आधार पर अब हम कीलों और विद्युत तारों की मदद से एक छोटा सा विद्युत चुंबक आराम से तैयार कर सकते हैं। एक कील पर प्लास्टिक इंसुलेटेड अर्थात प्लास्टिक के द्वारा रोधित तार को 100 बार लपेटें। तार के दोनों छोरों पर लगे प्लास्टिक कोटिंग को निकाल दें। इन दोनों सिरों को 1.5 वोल्ट की बैटरी के अग्रों के साथ जोड़ लें। क्या आप बता सकते हैं कि इससे क्या होगा? अब यह कील कुछ पेपर पिंस को उठाएगी। जब तक ये कील बैटरी से जुड़ी हुई है तब तक ये एक चुंबक है। जैसे ही कील को बैटरी से अलग कर देंगे वैसे ही पिंस भी कील से छूट जाएँगी। इसके आधार पर चुंबकीयता विद्युत प्रवाह से जुड़ी होती है यह कहना अधिक वैज्ञानिक होगा। यदि हम एक बैटरी के स्थान पर दो बैटरियों को एक दूसरे के पास लगाएँगे तो क्या ये कील अधिक संख्या में पिंस को आकर्षित करेगी? हमने कील पर तार कितनी बार लपेटी है, क्या इस पर वो कितनी संख्या में पिंस को आकर्षित करेगी ये निर्भर होता है। जिस कील का उपयोग हम कर रहे हैं वह कम समय के लिए चुंबक में परिवर्तित होती है।
क्या इसमें भी आम चुंबकों के समान उत्तर ध्रुव और दक्षिण ध्रुव होते हैं? इसे सत्यापित किस प्रकार करें? इसका एक ही तरीका है कि हम अपने चुंबकीय कंपास का इस्तेमाल करें। क्या विद्युत प्रवाह रोक देने से विद्युत चुंबक के ध्रुव भी नष्ट हो जाते हैं? यदि हम विद्युत चुंबक के एक छोर पर थोड़ा सा लोहे का बुरादा फैला दें और विद्युत चुंबक को थोड़े समय के लिए बैटरी के साथ जोड़ दें, तब लोहे का बुरादा ठीक चुंबकीय क्षेत्र जैसा ही सांचा ढांचा तैयार करता है। एक से अधिक बैटरियों को एक साथ जोड़कर आप भी चुंबकीय क्षेत्र की शक्ति की तुलना कर सकते हैं। जब हम कंपास को तार के फंदे में अर्थात लूप में रखते हैं और उसमें थोड़े समय के लिए विद्युत धारा को प्रवाहित करते हैं, तब सुई में विचलन निर्माण होता है। जब सुचालक कुंडली थोड़े समय के लिए चुंबकीय हो जाती है, तब कंपास की सुई उसके बल क्षेत्र के कारण बगल में धकेल दी जाती है। इस सिद्धांत पर गैल्वेनोमीटर अर्थात बिजली शक्ति को नापने वाला यंत्र काम करता है। कंपास और कुंडली की मदद से विद्युत प्रवाह का पता लगाया जाता है। हम विद्युत चुंबक पर आधारित एक इलेक्ट्रिक बेल अर्थात विद्युत घंटी का निर्माण कर सकते हैं। गैल्वेनाइज्ड अर्थात जस्ता चढ़ी हुई स्टील की हल्की शीट लें और उन्हें पट्टियों में काटें, जिनकी चौड़ाई दो सेंटीमीटर हो। अब हम सिलाई की मशीन में इस्तेमाल होने वाली बॉबिन जिसे अटेरन कहते हैं, उसे लेंगे और लेपित तांबे की तार को उस पर लपेटेंगे। हम तार 400 बार लपेटेंगे। अब हम एक प्लास्टिक के बर्तन में नट और स्क्रू की मदद से इसे लगा लेंगे। तार के एक सिरे को हम स्टील की पट्टी से जोड़ेंगे और दूसरे सिरे को 6 वोल्ट के विद्युत आपूर्ति करने वाले सिरे अर्थात टर्मिनल के साथ जोड़ेंगे। एक दूसरी तांबे की तार को हम स्टील के पट्टी के निकट रखेंगे और उस तार का दूसरा सिरा बैटरी के अग्र के साथ जोड़ देंगे। जब हम तांबे की तार को स्टील की पट्टी पर दबाएँगे, तब परिपथ पूर्ण हो जाएगा और स्क्रू विद्युत चुंबक बन जाएगा। अब यह धातु की पट्टी को आकर्षित करने लगेगा। इस क्रिया के कारण धातु की पट्टी तांबे की तार से दूर चली जाती है, जिसके कारण परिपथ खंडित हो जाता है। पट्टी में तनाव होने के कारण वह पुनः एक बार तांबे की तार के पास लौटती है, जिससे परिपथ पुनः एक बार पूर्ण हो जाता है। यह चक्र इस प्रकार निरंतर चलता रहता है और इसी के कारण हम इलेक्ट्रिक बेल मतलब विद्युत घंटी की आवाज सुन सकते हैं। आपके आसपास पाई जाने वाली वस्तुओं की सहायता से आप भी इस प्रकार की घंटी बनाने का प्रयास अवश्य करें। सारांश, हमने आज विद्युत प्रवाह के चुंबकीय प्रभाव के बारे में जाना। विद्युत चुंबक अनेक उद्योगों, व्यवसायों में बड़ी मात्रा में उपयोग में लाए जाते हैं, जैसे भारी वजन उठाने के लिए, रेलों को दौड़ाने के लिए आदि। आप अपने दोस्तों की मदद से इस बारे में अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। चुनौती स्वीकारें। हमने देखा कि सुचालक जिसमें विद्युत प्रवाहित हो रही थी, उसके कारण सुई में विचलन निर्माण हुआ। अर्थात एक सिरा ऋणाग्र और दूसरा सिरा धनाग्र से जोड़ा तो क्या परिणाम होगा? मैग्लेव रेल में स्थायी स्वरूप में चुंबक होता है, जो पटरियों में मौजूद शक्तिशाली विद्युत चुंबक के कारण विकर्षित होता है। विकर्षण की बल के कारण ये रेल पटरियों से थोड़ा ऊपर हवा में चलती है। क्या आप इस प्रकार की रेल बनाने की कोशिश करेंगे?